नमस्कार, bihar tak देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रश्मि। तो बिहार विधानसभा चुनाव संपन्न होने के बाद नए सरकार के गठन की कवायदें काफी तेज हो गई हैं। अब तक ये लगभग लगभग साफ हो चुका है कि सुशील कुमार मोदी से उप मुख्यमंत्री की कुर्सी छिन रही है। चलिए अब बात करते हैं बिहार की राजनीति में अचानक सुर्खियों में आए उस नाम की, उस नेता की जो आने वाले दिनों में बिहार के उप मुख्यमंत्री बन सकते हैं। जी हां, और वो नाम है तारकिशोर प्रसाद का। जैसा कि आपको पता है कि सीएम आवास पर एनडीए की बैठक हुई और इस बैठक में नीतीश कुमार को विधायक दल का नेता चुना गया, जबकि तारकिशोर प्रसाद को विधानमंडल का नेता। बाकायदा तारकिशोर प्रसाद के नाम का ऐलान राजनाथ सिंह ने किया। अब इसके बाद से ही लगातार कटिहार से चार बार विधायक रहे तारकिशोर प्रसाद को लेकर कई तरह की चर्चाएं होने लगी। सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी चर्चा कि वो आने वाले दिनों में बिहार के उप मुख्यमंत्री के पद पर काबिज हो सकते हैं। जी हां, उन्हें उप मुख्यमंत्री की कुर्सी मिल सकती है। तो अब यहां पर यह जानना बहुत जरूरी हो जाता है कि तारकिशोर प्रसाद हैं कौन और उनका पॉलिटिकल बैकग्राउंड कैसा रहा है। लेकिन उससे पहले तफसील से हम आपको बताएंगे आखिर कौन है ये बड़े नेता, वरिष्ठ नेता। लेकिन उससे पहले हम उनकी प्रतिक्रिया सुनाते हैं जब उनसे पत्रकारों ने बात की। खास तौर पर जब bihar tak ने तारकिशोर प्रसाद से पूछा कि पार्टी की तरफ से उन्हें बड़ी जिम्मेदारी मिलने जा रही है, बड़ा सम्मान मिलने जा रहा है, तो उन्होंने सादगी भरे लहजे में कहा कि वो इसे सम्मान से कहीं ज्यादा एक कार्यकर्ता का दायित्व मानते हैं।
नहीं, देखिए, दल ने एक कार्यकर्ता को दायित्व दिया है और उसका जो विधायी कार्य है या सदन में दल के नेता के रूप में जो भी कार्य है उसका बखूबी उसका निर्वहन करेंगे।
उप मुख्यमंत्री के लिए भी आपका नाम चल रहा है, क्या आप अगले मुख्य उप मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं?
उस पर अभी हम उस पर कोई टिप्पणी नहीं करेंगे, वो हमारे नेतृत्व को और माननीय मुख्यमंत्री जी को तय करें।
चलिए अब जानते हैं आखिर कौन है तारकिशोर प्रसाद, जिस पर भारतीय जनता पार्टी ने इतना बड़ा भरोसा किया है और बड़ी जिम्मेदारी देने की कवायद चल रही है। तारकिशोर प्रसाद बिहार बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं। कटिहार जिले से आने वाले तारकिशोर प्रसाद की पार्टी में अच्छी पकड़ है। चौसठ साल के तारकिशोर प्रसाद को बीजेपी ने कटिहार सीट से अपना उम्मीदवार बनाया था। बारहवीं पास तारकिशोर प्रसाद ने आरजेडी के डॉक्टर रामप्रकाश महतो को हराकर कटिहार सीट से लगातार चौथी बार चुनाव में जीत दर्ज की। इस बार तारकिशोर प्रसाद ने आरजेडी के डॉक्टर रामप्रकाश महतो को बारह हजार से ज्यादा वोटों से हराया है।
2015 में लालू और नीतीश की मजबूत जोड़ी के बावजूद भी तारकिशोर प्रसाद चुनाव जीतने में कामयाब रहे। इन्होंने पिछली बार जेडीयू के उम्मीदवार को पटकनी दी थी। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के लिए दिए गए हलफनामे के मुताबिक तारकिशोर प्रसाद करोड़पति हैं। चुनाव आयोग को दिए गए हलफनामे में दी गई जानकारी के मुताबिक उनका प्रोफेशन व्यापार और कृषि है। बड़ी बात यह है कि सियासी सूत्रों की माने तो इस बार बिहार को दो दो उप मुख्यमंत्री मिलने जा रहे हैं। पहला नाम तारकिशोर प्रसाद का, जबकि दूसरा नाम रेणु देवी का बताया जा रहा है। हालांकि एक और इंपॉर्टेंट जानकारी हम आपको बताएं, तारकिशोर प्रसाद को लेकर इतनी बातें क्यों हो रही हैं, इतनी चर्चा क्यों हो रही है। राजनीतिक जानकार कहते हैं, सियासी गलियारों में ये चर्चा आम है कि तारकिशोर प्रसाद रविशंकर प्रसाद और खुद सुशील कुमार मोदी के काफी खास है, काफी करीबी हैं। और तो और बड़ी बात यह है कि लगातार चार बार कटिहार से शानदार विधायकी करने के बाद इस बार पार्टी की तरफ से, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से शानदार परिणाम तारकिशोर प्रसाद को मिलने जा रहा है। तो बिहार की सियासत से जुड़ी हर एक अपडेट, हर एक खबर आप लगातार bihar tak पर देख सकते हैं, जान सकते हैं। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।